अच्छा अगर आपकी शादी किसी काली लड़की सो जाती फिर क्या होता? काले रंका हो या गोरे रंका, जहर तो जहर ही होता है यह रहे जोर का जटका है जोर उसे लगा, खान लगा हे फोरे पले पल मने सेव, साधी का के हम के बनाला पती देव मैं 28 सालों से सुन रहा हूं कि आप लोग राना जी से माफी माँग रहे हैं राना जी ने अभी तक माफी नहीं किया? अबे खुद को ऐसा बनाओ, कि जहां से तुम जाओ, बहां सब तुम्हें याद करें और जहां को तुम जाओ, बहां सब तुम्हारा बेसबरी से इंतिजार करें मतलब उधार ले लें सब से लड़कियां बुरी नहीं होती हैं लेकिन पत्नी बनने के बाद, पता नहीं कौन सा सनीचर चड़ जाता है इन लोगों पे आज तक ऐसी कोई रानी पैदा नहीं हुई, जो मुझ जैसे बादशा को अपना गुलाम बना लें ये बकवास खता मोगी हो तो आलू उबाल कर उसके प्राठे बना लो पचास पचास कोस दूर जब गाउं में कोई बच्चा रोता है तो मा कहती है बेटा सोजा बढ़ना दूसरा कैसे होगा आपका सच्चा दोस्त वही है जो आपकी गर्फ्रेंड को दीदी कहे क्योंकि भाबी कहने वाले अकसर गेम खेल जाते है लड़किया मर तो सकती है लेकिन कभी किसी को दोका नहीं दे सकती बागी का जूट तल फैकूँगा दिल ने ये कहा है दिल से कोरोना बढ़ रहा है फिर से अपना दिल ठाम के रखो लोकडाउन हो सकता है फिर से गल्फ्रेंड पतली ही होनी चाहिए गलफ्रेंड पतली ही होनी चाहिए कम जगम गुस्सा आए तो उसे उठा के फेक तो सके सुनो लड़कियो अपनी खुबसूरती पर कभी घमंड आ जाए न तो एक बार अपने आधरकाड वाली फोटो देख लेना अगर आपकी बीबी कचर पचर करे तो ना ही उन्हें डाटे और ना ही उन्हें मारे बलकि येरफोन लगा कर घर से बाहर निकल जाए क्योंकि याद रहे हमें बीमारी से लड़ना है बीमार से नहीं प्यार नीता तो बोल देती ये बोलनने की क्या जुरत थी कि तुम से शादी करूंगी तो बच्चे काले होंगे